यदि हम फफूंद जनित बीमारियों की अगर हम बात करते हैं तो मिर्च में एक सबसे बड़ी समस्या है एंथ्रेक्नोज, जिसको हम लोग हिंदी में श्यामवर्ण भी बोलते हैं। तो एंथ्रेक्नोज में दो तरीके के लक्षण दिखते हैं। एक तो होता है इसमें तना, तने का सूखना, डाईबैक, जो कि तना ऊपर से सूखना शुरू होता है, नीचे की तरफ फैलता है। और दूसरा जो है, जो फल होते हैं, जब फल मेच्योर होते हैं, राइपनिंग स्टेज में आते हैं, तो उनमें सड़न शुरू हो जाती है। तो एक महत्वपूर्ण बीमारी है मिर्च के अंदर। यदि हम लोग इसको सही समय पे अगर हम लोग इसको नियंत्रित नहीं करते हैं तो मिर्च में इससे काफ़ी हद तक नुकसान होता है। और इसके अंदर ये भी देखा गया है कि ये जो हम लोग मिर्च की तोड़ाई करते हैं, यदि हम लोग तोड़ाई करके उसको एक जगह से दूसरे जगह पे अगर हम लोग उसको ट्रांसपोर्टेशन करते हैं तो मिर्च के अंदर उससे काफ़ी सड़न भी होती है। तो यदि अगर इस तरीके के लक्षण, अगर डाई बैक वाले लक्षण अगर और ये फल में सड़न वाले लक्षण अगर हमको खेत में दिखाई देते हैं तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले फंजीसाइड का इसके अंदर कवकनाशियों का छिड़काव करें। तो अगर ये बीमारी अगर कम दिख रही है, अगर छोटे स्तर पे एक दो पौधों में दिखाई देती है अगर शुरुआती अवस्था में, तो हम लोग इसके अंदर सिर्फ मैंकोजेब दो ग्राम या तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से छिड़काव करेंगे। यदि उस छिड़काव करने के बाद भी यदि अगर इस तरीके का लक्षण अगर हमको खेत में दिखता है तो डाईफेनाकोनाजोल सिस्टमिक फंजीसाइड्स आते हैं, उनका दवा का छिड़काव हम लोग खेत के अंदर करते हैं। ये दवा बहुत इफेक्टिव है जो इसको बीमारी को काफ़ी हद तक रोकती है।